अस्सलाम वालेकुम students, hope you all are good. Entry test day one में जितने भी एमसीक्यूज आए आपके साथ शेयर करूंगा। कुछ एमसीक्यूज जो मुझे समझ में नहीं आए, स्टूडेंट्स ने एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि इस टाइप का कोई क्वेश्चन था, तो वो मैंने अभी तक ऐड नहीं किया। मैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में शाम तक इंशाल्लाह ऐड कर दूंगा। जो एमसीक्यूज बिल्कुल समझ में आए मैंने डाल दिए, ऑप्शन बिल्कुल नहीं डाले मैंने। जाहिर सी बात है स्टूडेंट को ऑप्शन याद नहीं होते। जो क्वेश्चन उन्होंने बताया आकर मैंने थोड़ा बहुत मुझे जो अंडरस्टैंड हुआ कि इस टाइप का क्वेश्चन होगा, तो मैंने अपनी तरफ से कुछ जिनमें समझ में नहीं आ रही थी वो अपनी तरफ से मैनिपुलेट करके डाल दिया, और जो एग्जैक्टली स्टूडेंट बिल्कुल सही बता रहे थे वो क्वेश्चन आपके सामने डिस्प्ले कर रहा हूँ। सबसे पहले क्वेश्चन ये था। अब ये मुश्किल बात यह है कि ये पूरा सॉल्यूशन है, लंबा सॉल्यूशन है, इसको सॉल्व करना पड़ेगा, एक्स की वैल्यूज निकालनी है। अब मैं आपको एक सिंपल हल बताता हूँ। आप मेरे स्टूडेंट हैं, आपने क्या करना है, कैलकुलेटर यूज करना है। कैलकुलेटर कैसे यूज करना है, आपने एग्जैक्टली एग्जैक्टली ये देखें, मैं शुरू से कर रहा हूँ। आपने ये डाला है अपॉन वाला ऑप्शन, अल्फा दबाया, ब्रैकेट का ये वाला ब्रैकेट क्लोजिंग ब्रैकेट का प्रेस किया, एक्स आ गया, वो क्या है माइनस टू, माइनस टू डाल दिया, अपॉन एक्स प्लस टू है, अल्फा प्रेस किया, ब्रैकेट क्लोजिंग ब्रैकेट प्लस की, प्लस टू कर दिया, प्लस टू कर दिया। अब अगेन देखें, एग्जैक्टली मैं क्वेश्चन को कॉपी कर रहा हूँ बेटा, कोई नया काम नहीं कर रहा मैं। आपने अगेन अपॉन वाला जो है वो ऑप्शन प्रेस किया, अल्फा प्रेस किया, क्लोजिंग ब्रैकेट प्रेस की, एक्स प्लस टू है तो एक्स प्लस टू डाल दिया, upon x minus two, alpha press किया और दिस एंड दिस, यानी राइट हैंड साइड पे आपने जो वैल्यू है उसको लेफ्ट पे शिफ्ट करूंगा तो क्या आएगा, ये प्लस की थर्टी फोर अपॉन फिफ्टीन है ना, जब मैं लेफ्ट साइड शिफ्ट करूंगा तो minus thirty four upon fifteen हो जाएगी। तो क्या मैं यूं लिख सकता हूँ, यूं लिख सकता हूँ क्या, थर्टी फोर अपॉन फिफ्टीन। यानी कहने का मकसद है आपको कोई भी दुनिया की क्वेश्चन दे दी जाए जिसमें सिंगल वेरिएबल हो, एक्स या फिर वाई, आपने करना क्या है, आपने जितनी भी उसकी राइट हैंड साइड वाली चीज है उसको लेफ्ट में शिफ्ट कर देना है, सही है। यानी तमाम चीजों को एक तरफ रखना है, सही है। दूसरी तरफ आपने क्या करना है, जीरो होना चाहिए आपका। अब मैं क्या करूंगा, शिफ्ट प्रेस करूंगा, ये कैलकुलेट का बटन देख रहे हैं बेटा, कैलकुलेट का बटन प्रेस किया और अब ये बोल रहा है कि सॉल्व फॉर एक्स, तो मैं इक्वल का बटन दबा दूंगा, तो सही है। अब मेरी वैल्यू देखें, एक्स की क्या वैल्यू आ गई, माइनस एट, ये एक्स का आंसर आ गया माइनस एट। फौरन इसने आंसर दे दिया आपके सामने, विद इन सेकंड से बेटा आपका आंसर दिया है। अगर आपको ये चीज प्रूफ करनी है कि आपका आंसर ठीक आया नहीं आया, तो आप एक काम कर सकते हो, एक्स की जगह पे एट माइनस एट पुट कीजिएगा, माइनस एट कीजिएगा पुट, और आपका आंसर थर्टी फोर अपॉन फिफ्टीन आएगा। एक ऑप्शन और भी हो सकता है कि आपके पास जो नंबर गिवन ऑप्शंस होंगे, आप एक्स की जगह पे वो ऑप्शन पुट कीजिएगा वन बाय वन, जिस पे लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड सेम सेम आ जाए वो भी आंसर है। और एक तरीका मैंने आपको बता दिया कैलकुलेटर वाला, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा मेथड फॉलो करते हो, जो आपको आसान लगे वो आप कीजिएगा। तो x की वैल्यू आ गई माइनस एट। ये कोई मैं मैं सॉल्व करके नहीं दे रहा, कैलकुलेटर सॉल्व करके दे रहा है, जिसमें बिल्कुल भी एरर नहीं होगा।
तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू में triangle A B C sine alpha A की वैल्यू दी हुई है, साइन ए की वैल्यू साइन, अच्छा ये बी है बेटा, ये टाइपिंग मिस्टेक है, ये साइन बी दिया हुआ है, साइन बी की वैल्यू दी हुई है और साइन सी पूछ रहा है। अच्छा बच्चों ने ये मुझे ये कंडीशन बता दी कि साइन ए की सर वैल्यू दी हुई थी और साइन बी की वैल्यू दी हुई थी, साइन सी पूछा हुआ था। मुझे तीन से चार बच्चों ने सेम यही क्वेश्चन बताया, लेकिन हर बच्चे ने वैल्यू डिफरेंट बताई थी। कोई बता था वन अपॉइंट टू था और मतलब वैल्यूज डिफरेंट थी। तो मैंने जो मुझे एक स्टूडेंट जो मुझे वैल्यूज दी हैं मैंने वो यहाँ पर कॉपी करके डाल दी हैं। मेथड सेम होगा, वैल्यूज बेशक चेंज हो जाएं। आपको पता होना चाहिए जितने भी सम ऑफ ऑल एंगल्स यानी A plus B plus C, इन सब का अगर मैं सम कर लूँ तो वन एटी के इक्वल होता है। आई होप आपको इतना तो पता ही होगा। आप इसमें यहाँ पर साइन लॉ के थ्रू भी यूज कर सॉल्व कर सकते हो। अ, अगर आप साइन लॉ यूज करते हो तो आपको साइड्स चाहिए होंगी, तो थोड़ा लंबा मेथड हो जाएगा। मैं आपको आसान मेथड बताता हूँ। अ, ए मुझे यहाँ से ए की वैल्यू निकालनी है तो क्या कर दूंगा, साइन इनवर्स कर दूंगा ना, तो A equals to sine inverse three upon five which is equals to thirty six point eight six angle. And B की वैल्यू निकालनी है तो ये sine B equals to five upon thirteen है, बी का वैल्यू कैसे आएगी, sine inverse five upon thirteen, तो ये ट्वेंटी टू पॉइंट सिक्स वन आ गया। अब A plus B plus C equals to one eighty, ये मुझे फॉर्मूला पता है और ये, ये बचपन का कॉमन, कॉमन सेंस का फॉर्मूला है बेटा, sum of all angles is always equals to one eighty degree. तो मैं क्या करूंगा, सी निकालना है ना बेटा मुझे, यहाँ से सी अननोन है तो मैं ए और बी को वन एटी के पास शिफ्ट कर दूंगा। बी प्लस का है वहां जाके माइनस का हो जाएगा, ए प्लस का वहां जाके माइनस का हो जाएगा, तो one eighty minus A one, minus B और सी आ गया वन ट्वेंटी पॉइंट फाइव वन। और अपने साइन सी, साइन सी निकालना है ना, देखें साइन सी, तो साइन और सी एंगल पुट किया तो आंसर आ गया fifty six upon sixty five. लेकिन अब ये इतना लंबा चौड़ा मेथड आप कर तो सकते हो बेटा, लेकिन मैं अगर आपकी जगह होता मैं कैलकुलेटर से करता। मैं क्या करता, मैं कैलकुलेटर पे ही फंक्शन बनाता। मैं क्या करता, ये देखें, देखिएगा गौर से देखिएगा, वन एट्टी लिखा मैंने। अब मैं आपको पूरा मैं लिख लूँ फिर आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये ज़रा मैं लिख लूँ और फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जो बच्चे जिन्होंने सही से पढ़ा हुआ है उनको पता होगा कि मैं कर किस तरह से रहा हूँ। ये हो गया आपका थ्री अपॉन फाइव। जिन बच्चों को, जिन बच्चों ने सही से पढ़ा हुआ है उनको आइडिया होगा कि मैं करना क्या चाह रहा हूँ, तो इसलिए मैं एक्सप्लेन भी कर दूंगा, ऐसी घबराने वाली बात नहीं है, जस्ट आप फोकस करें। आ, ये हो गया आपका, देखें आंसर आ गया fifty six upon sixty five. यानी मैंने कोई इतना लंबा चौड़ा काम नहीं किया, मैंने डायरेक्टली एक एक्सप्रेशन बना दी। मुझे पता था one eighty minus this and this, सही है, वो इक्वल होगा सी के। तो मैंने डायरेक्टली क्या किया, मैंने कैलकुलेटर में एक फॉर्म बनाई। मैंने क्या किया, वन एटी माइनस ये वाला एंगल कहाँ से आया है, साइन इनवर्स से आया है ना, तो मैंने डायरेक्टली साइन इनवर्स थ्री अपॉन फाइव लिखा, सही है। फिर माइनस साइन लगाया, ये वाला एंगल कहाँ से आया है, साइन इनवर्स फाइव अपॉन थर्टीन से आया ना, तो मैंने कैलकुलेटर में लिखा साइन इनवर्स फाइव अपॉन थर्टीन। अब बेटा आंसर क्या आएगा, अब तो सी का आंसर आएगा ना, ये, ये सी का आंसर आएगा। देखो सी की एक्सप्रेशन बना दी, तो मैंने ब्रैकेट लगाई और यहाँ अप्लाई कर दिया साइन, तो आंसर आ गया साइन सी का, क्योंकि ये सी था ना पूरा एंगल, तो साइन अप्लाई कर दिया। अब देखें कैलकुलेटर में, देखें अब मैं आपको दिखाता हूँ कैलकुलेटर, ये देखें साइन लिखा, ब्रैकेट लगाई, वन एट्टी माइनस, माइनस इसलिए लगाया क्योंकि, अ, देखिए ना, अ, माइनस इसलिए लगाया कि माइनस अगर मैं यहाँ से कॉमन लेता हूँ तो क्या अंदर बनेगा, प्लस बन जाएगा ना, तो साइन इनवर्स थ्री अपॉन फाइव, ये देखें three upon five plus sine inverse five upon thirteen, यानी sine inverse A sine inverse B लिखा मैंने और साइन सी की वैल्यू निकाल ली। आई होप आपको ये चीज़ तो समझ में आई होगी इंशाल्लाह ताला। Sine in x equals to three upon four, मुझे फॉर्मूला बेटा पता है, sine square x plus cos square equals to one. Sine x की वैल्यू क्या है बेटा, थ्री अपॉन फोर, इसका मैंने स्क्वायर कर दिया, सही है। Cos square x equals to one, तो ये क्या कर सकता हूँ मैं, लिख सकता हूँ ना वन माइनस थ्री अपॉन फोर का होल स्क्वायर, और मैंने रूट लगा दिया, क्यों, क्योंकि ये स्क्वायर, ये कॉस का जो स्क्वायर था ये मुझे खत्म भी तो करना था, ये फॉर्म यूं बन जाएगी one minus three upon four का स्क्वायर क्या होता है बेटा, नाइन अपॉन सिक्सटीन, और which is equals to cos square x. अब मैंने क्या किया, मैंने रूट ले लिया दोनों तरफ, जाहिर सी बात है मुझे स्क्वायर खत्म करना है ना, मुझे क्वेश्चन क्या कह रहा है, कॉस एक्स फाइंड आउट करना है, तो स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, अब वैल्यू आ गई। लेकिन वही तो किया, हमारे माइनस थ्री अपॉन फोर का square under root seven upon four answer आ जाएगा बेटा आपका। बिल्कुल सिंपल सा बेटा कॉमन सेंस लगाना है, कॉमन फॉर्मुलाज लगा के आपने सॉल्व करना है। जीरो फैक्टोरियल एंड वन फैक्टोरियल किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है। बेटा ये मैं इतनी रफ्तार के साथ या इतनी तेजी से इसलिए वीडियो बना रहा हूँ, एमसीक्यूज बहुत ज़्यादा हैं और भी एमसीक्यूज टाइप करके बनाने हैं फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह के, जल्द अज जल्द आप तक वीडियो आपके लिए पहुंचाई जाए आपके पास। तो आई होप अगर कहीं मिस्टेक हो जाए या बहुत फास्ट जा रहा हूँ तो अंडरस्टैंड कीजिएगा बेटा। आप पूछा हुआ था बेटा A equals to A transpose, तो इसमें प्रॉपर्टी कौन सी यूज होती है, वो उतने ऑप्शन दिए हुए होंगे ऑब्वियसली, तो ऑप्शन मैंने यहाँ नहीं टाइप किए ना, मुझे स्टूडेंट ने ऑप्शन बताया, मुझे स्टूडेंट ने बस ये प्रॉपर्टी बता दी कि सर ये प्रॉपर्टी पूछी हुई थी, तो मैं समझ गया भाई जाहिर सी बात है इसका पूछा होगा ये कौन सी टाइप है, ये है सिमेट्रिक टाइप। अगर वो ये कहता ना A equals to A equals to minus A of T, तो ये होती है आपकी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। क्या क्या होती है, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, याद रखिएगा। लेकिन अगर ये पॉजिटिव हो जाए तो क्या बनती है, symmetric matrix. D upon D x equals sine inverse x का होल स्क्वायर। अब बेटा यहाँ याद रखिएगा, यहाँ पहले पावर फॉर्मूला लगेगा। मैंने क्या किया, इस पावर को, इस, इसको, इसको टू को यहाँ रखा, फंक्शन में से टू की पावर में से एक माइनस किया। डेरिवेटिव क्या करता है बेटा, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है, आप टू को लिखते हो सही है, फिर एक्स की पावर में से माइनस करते हो वन, तो यही तो किया मैंने, पावर लिखी, फंक्शन में से पावर में एक माइनस किया, और फिर अब इस फंक्शन पे भी डेरिवेटिव लगेगा। देखो हम यहाँ पे भी यही कर देते हैं, एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है वन, तो हम लिखते नहीं थे बेटा, लेकिन यहाँ लगेगा साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव होता है one upon one under root one minus x square. तो ओवरऑल आंसर क्या बन गया, two sine inverse x upon under root one minus x square. I hope आपको ये चीज तो अंडरस्टैंड हुई होगी और कॉमन सा डेरिवेटिव पूछा होता, आई होप आपने ठीक किया होगा जिन बच्चों के पास आया होगा। डेरिवेटिव ऑफ टू की पावर एक्स प्लस थ्री की पावर एक्स, बहुत आसान है भाई, मुझे एक फॉर्मूला पता है, ए की पावर एक्स के ऊपर ना, यानी ए, ए जो है ना वो आपका कोई कांस्टेंट नंबर है, उसके ऊपर कोई वेरिएबल आ जाए ना बेटा, उसकी पावर कोई वेरिएबल बन जाए, तो हम क्या करते हैं, इसको सेम लिख देंगे, क्या कर देंगे, सेम एज इट इज उतार देंगे और इस ए के ऊपर ना एल एन ए अप्लाई कर देंगे। जैसा कि फाइव की पावर एक्स, इस पर मुझे डी अपॉन डी एक्स लगा हुआ है, सही है, डी अपॉन डी एक्स लगा हुआ है, तो मैं इसको क्या करूंगा बेटा, फाइव की पावर एक्स ऐसे ही लिखूंगा, एल एन फाइव लिख दूंगा, समझे बेटा। अब यहां देखो, यहां देखो टू की पावर एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, टू की power x as it is लिख देंगे, एल एन टू लिख देंगे। थ्री की पावर एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, प्लस साइन ऐसे उतारो, थ्री की पावर एक्स का derivative three x as it is लिखेंगे, एल एन थ्री अप्लाई कर देंगे, सिंपल। अगर वो आपसे पूछता ई की पावर एक्स, टू एक्स कर लें ये, तो इस पे अगर डेरिवेटिव होता ना बेटा, तो आप मुझे बताइएगा भी, वैसे मैं करवा भी देता हूँ। ई की पावर टू एक्स के केस में भी यही होता है, आप ई की power two x as it is उतार दोगे और ये जो पावर होती है ना ई की, इस पे डेरिवेटिव लगाओगे तो टू एक्स का डेरिवेटिव होता है टू, सही है। अब आपने एक क्वेश्चन सॉल्व करना है ई की पावर एन स्क्वायर एक्स, ये सॉल्व करना है बेटा, ये कीजिएगा, ये आया हुआ था, मैंने यहाँ स्लाइड में नहीं डाला, आप कीजिएगा। अब ये, अब derivative of L N upon one upon one plus x square. अब बच्चे समझ रहे होंगे सर बड़ा मुश्किल आ गया। अरे क्या मुश्किल आ गया बेटा, जब एल एन एक्स के ऊपर डेरिवेटिव लगाते हो तो क्या करते हो, जो भी एल एन का फंक्शन होता है उसको वन अपॉन एक्स में लिख देते हो। कब? जब डेरिवेटिव लगता है। तो जब एल एन का जो फंक्शन दिया हुआ है one upon one plus x square, इसको भी हम वन अपॉन में लिख देंगे, one upon one upon one plus x square. समझे समझे? ये वन अपॉन, ये जो वन आ रहा है ना, ये बेटा ये फॉर्मूले का है, डेरिवेटिव का फॉर्मूला है ना। अब अपॉन डाला, जो भी फंक्शन था उसको एज इट इज लिख दिया। फंक्शन देखो ये रहा। अब इस फंक्शन के ऊपर डेरिवेटिव लगाना है जो कि u अपॉन we का फॉर्मूला लगेगा। और मैंने u अपॉन we का फॉर्मूला लगाया, सॉल्व आउट किया, एक्सप्रेशन बनाई, तो ये आंसर आ गया। अब बच्चे बोले होंगे सर कैसे करें पेपर में, तो बेटा बहुत सारे बच्चों का मैथ का पोर्शन मुश्किल आ रहा है तो फिजिक्स का आसान आ रहा है, किसी का फिजिक्स का आसान आ रहा है तो मैथ का मुश्किल आ रहा है। तो इस तरीके से बेटा चल रहा है, आपको कहीं ना कहीं मैनेज करना पड़ेगा। जहां मुश्किल सवाल आ रहे हैं सॉल्व आउट करने की कोशिश करो, यूज करो कैलकुलेटर को, जहां शॉर्ट ट्रिक्स लग रही है वहां शॉर्ट ट्रिक्स के थ्रू अपना टाइम सेव करो। तो बेटा ये तमाम चीजें करनी पड़ेंगी।
entry test इतना आसान नहीं होता, इसीलिए सोलह हज़ार बच्चों में से कुछ तीन चार हज़ार बच्चे पास हो पाते हैं। तो y इक्वल टू ई की power sine x cos x, अब इसका डेरिवेटिव लेना है भाई, सिंपल सा काम है, u इंटू we लग रहा है, ये, ये आपका u हो गया, ये आपका v हो गया, e की पावर साइन एक्स को एज इट इज लिखेंगे, cos x का डेरिवेटिव होता है माइनस साइन एक्स, ये लिख दिया। अब e, अब कॉस एक्स को एज इट इज लिखेंगे, ये देखो ऐसे लिखा, e की पावर साइन एक्स का डेरिवेटिव कैसे क्या लिखेंगे मुझे बताओ आप, e की power sine x as it is आएगी, मैंने अभी थोड़ी देर पहले सिखाया आपको, sine x as it is आएगा, और अब इस पावर यानी ये जो e की पावर थी इस पे डेरिवेटिव लगाओ, साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है कॉस एक्स, तो अब ये देखो यही तो किया हुआ है, अब ये क्या बन जाएगा कॉस एक्स और cos x cos square x, ये माइनस साइन एक्स ऐसे ही आ गया, e की पावर साइन एक्स मैंने कॉमन ले लिया, तो आई होप कि यही ऑप्शन इसी टाइप का कोई ऑप्शन बन रहा होगा। जाहिर सी बात है मैं आपके एग्जाम्स में नहीं बैठा हुआ या जिन बच्चों ने आके बताया उन्होंने मुझे ऑप्शंस तो नहीं बताए, मैंने एक प्रॉपर फॉर्म लाने की कोशिश की है, होगा इसी तरह से कुछ, जो भी बेस्ट ऑप्शन इसके मुताबिक बन रहा होगा या ये बन रहा होगा तो आपको वो क्लिक करना है। जाहिर सी बात है हर एमसीक्यूज में जो मैं कराता जा रहा हूँ मुझे नहीं पता वही ऑप्शन दिया मैं या नहीं, लेकिन मैं एक फॉर्म क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि बेटा होंगे इस तरह से। क्वेश्चन नंबर टेन को देख लो भाई, ये आया हुआ है आज के entry test में, x cube plus two x naught और जो भी एक्सप्रेशन दी हुई है, अब मुझे पता है डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर देखो थ्री है, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर क्या है टू, हायर डिग्री को देखते हैं, हायर डिग्री कितनी है थ्री है ना ऊपर, और नीचे कितनी है हायर डिग्री टू, बड़ा कौन है थ्री ना, ऐसे केस में आंसर हमेशा इन्फिनिटी हो जाएगा। लेकिन अगर, अगर न्यूमिनेटर की डिग्री छोटी होती डिनोमिनेटर के मुकाबले में तो आंसर जीरो होता बेटा, और अगर इक्वल हो जाती तो कोफिशिएंट्स को कंपेयर करते आप, ऊपर वाला कोफिशिएंट अपॉन नीचे वाला कोफिशिएंट, तीनों केसेस एक साथ बता दिए बेटा। Two number A B if there A M equals to ten and G M equals to eight, find A and B. अच्छा बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, क्योंकि ये एमसीक्यूज आपको तकरीबन जितने बच्चों ने मुझे कांटेक्ट करके एमसीक्यूज बताए थे या जिनसे मैंने पूछा था, ज़्यादातर ने यानी मुझे सेवेंटी परसेंट बच्चों ने मुझे ये एमसीक्यूज बताया है। तो ए एम का फॉर्मूला देख लें, A M equals to A plus B upon two, मैंने फॉर्म बना दी A plus B equals to twenty, ये, ये टू को मैंने यहाँ भेज दिया टेन के साथ, यहाँ कर दिया टू, समझे? आई होप समझ, समझ आई होगी। यानी ये टू डिवाइड हो रहा है ना, वहां जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो A plus B equals to twenty, एक इक्वेशन ये बन गई। दूसरी इक्वेशन देखें, G M equals to eight दिया हुआ है ना बेटा, जी एम का फॉर्मूला होता है अंडर रूट ए बी, तो अंडर रूट खत्म करना है तो क्या करूंगा स्क्वायर, स्क्वायरिंग जाहिर सी बात है दोनों साइड ही करूंगा, तो एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर और ये अंडर रूट ए बी के ऊपर स्क्वायर करूंगा तो क्या हो जाएगा, रूट कैंसिल हो जाएगा स्क्वायर से, तो ए बी आ जाएगा, A B equals to sixty four. यहाँ से ए की वैल्यू निकाली और यहाँ इसमें पुट की, ये जो ऊपर वाली इक्वेशन थी A plus B equals to twenty, तो समथिंग बी की वैल्यू आ जाएगी। और मैंने यहाँ पूरा सॉल्व आउट नहीं किया हुआ, लेकिन आप कीजिएगा, यहाँ से मैंने ए की वैल्यू निकाल दी है ना, यहाँ पुट करनी है आपने, देखें मैंने की हुई भी I think sixty four upon B, A की जगह पुट की हुई देखें।
Sixty four upon b plus b equals to twenty, sixty four LCM लिया मैंने, sixty four plus b square upon b equals to twenty, ये इक्वेशन बन गई, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। यहाँ से अब आप कैलकुलेटर भी यूज कर सकते हो, मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। ये देखें होगा इसी तरह बेटा, अब इसमें कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं लगेगी, मैं आपको करके दिखाता हूँ। आपने क्या करना है, मॉड प्रेस करना है। मॉड प्रेस किया, इक्वेशन फाइव के ऊपर इक्वेशन आ रही है ई क्यू एन, आपने फाइव प्रेस किया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन किस पे आ रही है, a x square plus b x plus c. ये ए एक्स स्क्वायर क्या शो कर रहा है, हायर पावर जब भी स्क्वायर होती है ना तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है, तो थ्री प्रेस करेंगे। अब, अब बी स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, वन, ट्वेंटी बी का कोफिशिएंट क्या है, बी का कोफिशिएंट क्या है, ट्वेंटी ना, तो इनको पहले एक, एक फॉर्म में लेकर आओ, b square minus twenty b plus sixty four. देखो एक साथ करो ना बेटा, एक साथ करोगे तो आंसर सही आएगा ना। अच्छा बी स्क्वायर को भी उधर लेके जा सकते हो, सही है, तो दोनों कंडीशन में आंसर सेम आएगा, बस बी स्क्वायर की फिर वैल्यू चेंज हो जाएगी, यानी मैग्नीट्यूड चेंज हो जाएगा। तो बी का कोफिशिएंट क्या हो गया, माइनस ट्वेंटी और ये है सिक्सटी फोर, तो बी की वैल्यू आ गई सिक्सटीन और बी की वैल्यू बी बी की अच्छा दो वैल्यूज आ रही हैं, जाहिर सी बात है दो वैल्यूज आएंगी, सिक्सटीन और फोर दो आ रही हैं। अब आप ए की वैल्यू क्या कैसे निकालोगे, यहाँ बी की वैल्यू पुट कर देना तो ए की वैल्यूज भी आ जाएंगी, बी की दो वैल्यूज आ रही हैं तो ए की भी दो वैल्यूज आएंगी। इसका मतलब है दो सॉल्यूशन सेट बनेंगे, या फिर आपको ऑप, मुझे नहीं पता लेकिन ऑप्शन में चार वैल्यूज गिवन होगी, ए की भी और बी की भी, क्योंकि यहाँ पे पूछा हुआ है ए की और बी की। सिर्फ अगर बी पूछा होगा तो बी की दो वैल्यूज आ रही हैं सिक्सटीन और फोर, अगर ए की पूछा हुआ है तो ए की निकालनी होगी आपको। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के ऊपर आ जाओ, one upon one plus tan square, tan square किसके इक्वल होता है, sine square upon cos square ना बेटा, मैंने यही तो लिखा है, ये देखो, बाकी सेम क्वेश्चन उतारा, कुछ भी नहीं किया, एलसीएम लिया मैंने यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये cos square plus sine square upon cos square, ऐसी होगा ना बेटा, एलसीएम ले रहा हूँ, कुछ कोई नया काम नहीं कर रहा। अब साइन, ये cos square plus sine square किसके इक्वल होता है, ये फॉर्मूला बन रहा है बेटा, अगर आपको याद हो तो ये एक फॉर्मूला बन रहा है, ये होता है वन के, तो वन लिखा, अपॉन वन, ऊपर वन तो है ही। अब ये देखें ये वाली चीज क्या होगी, ऊपर चली जाएगी न्यूमिनेटर में। अब अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर कैसे चली जाएगी बेटा, one divide by one upon cos square theta, यही हो रहा है ना बेटा, यही हो रहा है ना वन, और ये डिवाइड हो रही है पूरी वैल्यू, तो मैंने यूं लिख दिया। अगर इसको आप मल्टीप्लिकेटिव में चेंज करोगे तो क्या करोगे, कॉस स्क्वायर थीटा को ऊपर करोगे, वन को नीचे करोगे, तो आंसर क्या आएगा, यूं करोगे ना, one plus multiply by cos square. जब डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं ना तो रेसिप्रोकल कर देते हैं, तो आंसर क्या आएगा, यही तो आएगा बेटा। अब मैं तो डायरेक्टली कर लूंगा, जिनकी प्रैक्टिस है वो भी कर लेंगे, जिनको थोड़ा मसला है ना उनको, उनके लिए फिर अब यही हल है।
जबकि ये चीज़ें क्लास सिक्स सेवन में सिखाई जाती हैं। Two plus five iota upon ये हम करेंगे कैलकुलेटर से, क्योंकि मैंने आपको सिखाया हुआ है। हमने क्या किया, मॉड प्रेस किया, टू, टू प्रेस करेंगे, सी एम पी एल एक्स, देख रहे हो, इसका मतलब है कॉम्प्लेक्स, टू प्रेस कर दिया, अपॉन डाला, ये, ये न्यूमरेटर डिनोमिनेटर वाला डाला, क्या है two plus five, E N G का बटन देख रहे हो, इससे आयोटा आएगा, upon one minus E N G का बटन देख रहे हो, आयोटा, ये आंसर आ गया आपका। एक्स की वैल्यू आ रही है minus three upon two, Y की वैल्यू आ रही है सेवन अपॉन टू, एक्स की क्या वैल्यू आ रही है थ्री अपॉन टू और वाई की वैल्यू क्या आ रही है सेवन अपॉन टू। एक्स की वैल्यू मेरे ख्याल से माइनस थ्री अपॉन टू आ रही थी, देख लेते हैं एक बेटा, हाँ माइनस थ्री अपॉन टू। अब अगर इसने देखो, अब दो केसेज हैं, अब मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, बच्चों ने जो आपको बताया आपके सामने डिस्प्ले कर दिया। अगर ये पूछा हुआ है एक्स माइनस वाई आयोटा, तो एक्स की वैल्यू क्या है माइनस थ्री अपॉन टू और ये माइनस साइन ऐसे ही आएगा। अगर उसने क्वेश्चन में बोला हुआ है एक्स माइनस वाई आयोटा बताओ, तो अब वाई की वैल्यू क्या है सेवन अपॉन टू ना, सेवन अपॉन टू और आयोटा ऐसे ही आ जाएगा। अगर तो उसने ये चीज पूछी हुई है, लेकिन अगर वो बोलता है सिर्फ एक्स की और वाई की वैल्यूज बताओ, तो फिर आप ये वैल्यूज हैं minus three upon two seven upon two. अगर वो ये बोलते हैं ना एक्स माइनस वाई आयोटा, तो माइनस साइन बस ये वाला आ रहा है, ये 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 जो उसने क्वेश्चन में गिवन किया था कि ये बताओ, समझ रहे हो? आई होप समझ में आया होगा, अगर नहीं आया तो पूछिएगा मुझसे। इसका सॉल्यूशन सेट कैसे बनाएगा? सॉल्यूशन सेट में पहले रियल वैल्यू लिखते हैं, तो minus three upon two comma seven upon two. अब मैंने हर केस बताने की बेटा पूरी कोशिश की है जो मुझे समझ में आ रहा था कि इस इस तरीके से पूछ सकता है। तो सॉल्यूशन सेट में कोई ब्रैकेट की फॉर्म में इस तरह लिख दिया, इस तरह लिखा होगा, तो अगर ये लिखा हुआ है तो ये राइट आंसर है। अगर सिंपल वैल्यूज पूछी हुई तो सिंपल वैल्यूज, वरना फिर एक्स माइनस वाई आयोटा के पूछा हुआ तो इस तरह से करना है। आ, अच्छा ये थर्टीन है तो ये फोर्टीन होगा फिर बेटा, typing mistake. X inverse plus Y inverse upon X plus Y. अब बच्चे बोलेंगे सर ये कैलकुलेटर से क्यों नहीं कर सकते, आपने तो पहला क्वेश्चन बड़े भरम से कैलकुलेटर से करके दिखाया। बेटा इसमें दो वेरिएबल हैं, एक एक्स एक वाई। अगर सिंगल वेरिएबल होगा तो मैं करके दिखाऊंगा। एक्स इनवर्स किसके इक्वल होगा, वन अपॉन एक्स के, वाई इनवर्स किसके इक्वल होगा, वन अपॉन वाई के। एलसीएम लिया, Y plus X upon X Y, और ये वाली चीज कैंसिल, ये वाली, तो बचा one upon X Y. I hope समझ में आया होगा। If a polynomial X cube of, ये क्वेश्चन दिया हुआ है इस तरह का ना, मतलब ये क्वेश्चन जो है वो लास्ट ईयर का 2021 का है, बस फर्क ये है एक ही जगह पे उसने टू दिया हुआ था। तो अब आपने क्या करना है, वो रिमाइंडर पूछ रहे हैं, आपने क्या करना है, एक्स प्लस ए को इक्वल ले लेना है जीरो के। ये शॉर्ट ट्रिक बताने लगा हूं आपको। तो x plus A equal to zero, X की क्या वैल्यू क्या आएगी, minus A, X equal to minus A, यहाँ पुट कर देंगे सब जगह। ये जो इक्वेशन गिवन है ना, इसमें एक्स की जगह पे माइनस ए पुट कर देंगे। अगर जो भी आपका आंसर आता है, टू आता है, वन आता है, माइनस वन आता है, जीरो आता है, जो भी आता है वो आपका राइट आंसर होगा। Minus A cube plus A cube cut गया, A cube minus A cube cut गया, तो आंसर क्या आ रहा है, जीरो ना।
तो आंसर आपका जीरो होगा। अगर लेट से एक्स की वैल्यू माइनस टू आ जाती है, यहाँ पे एक्स, एक्स प्लस टू नहीं दिया होता, एक्स प्लस टू दिया होता, ये एक्स प्लस ए नहीं दिया होता, एक्स प्लस टू दिया होता, तो एक्स की वैल्यू निकलती माइनस टू, तो एक्स की जगह पर यहाँ माइनस टू पुट करते हैं और फिर जो आंसर आता वो आपका राइट ऑप्शन होता। फिफ्टीन देखें, आयोटा क्यूब इक्वल्स टू, अब ये भी हम कैलकुलेटर से करेंगे भाई। आ, ये मैंने निकाला, मॉड प्रेस किया बेटा, C M P L X press किया, आयोटा पावर क्या है क्यूब। बहुत से बच्चे कहते हैं सर आयोटा फिफ्टी वन नहीं निकल रहा भाई, एरर आ रहा है। तो बेटा आयोटा क्यूब देखें माइनस आयोटा के इक्वल है, तो मैं आपको आयोटा फिफ्टी वन भी निकाल के दिखाता हूँ। ये देखें आ रहा है, मेरा तो आ रहा है, आप लोग कोई मिस्टेक कर रहे होंगे। ये आ रहा है माइनस आयोटा के। इसेंट्रिसिटी ऑफ सर्कल पूछा हुआ था जीरो। अच्छा एक बच्चे ने मुझे बताया सर सर्कल की इक्वेशन दी हुई थी और पूछ रहा है इसेंट्रिसिटी बताओ। भाई सर्कल की अगर इक्वेशन दी हुई है तो इसेंट्रिसिटी पूछेगा तब भी जीरो है, वैसे बोल दे अगर यूं इसेंट्रिसिटी ऑफ सर्कल तब भी जीरो है। सर्किल की इक्वेशन दी होगी ना तो वो ये नहीं लिखेगा ये सर्किल है, पैराबोला है, एलिप्स है, क्या है, वो आपको खुद आइडेंटिफाई करना पड़ेगा ये किसकी इक्वेशन है। तो जो मेरा स्टूडेंट है जो मुझसे पढ़ रहा है उसने मुझे बताया कि सर्किल की सर इक्वेशन दी हुई थी, ये मेंशन नहीं था कि सर्किल है, इसेंट्रिसिटी बताना था, तो मैंने डायरेक्टली जीरो पे क्लिक किया। तो इस तरह से भी ऑप्शन आ सकते हैं बेटा क्वेश्चन। ये डेरिवेटिव का फॉर्मूला पूछा हुआ है यू अपॉन वी का, तो बस मैंने ये कर दिया बेटा, तो ये देख लीजिएगा खुद। ये बेटा एक टफ क्वेश्चन है जो कि इस साल जो है वो यानी आज के सिर्फ एक बच्चे ने मुझे बताया कि ये क्वेश्चन सर इस टाइप का। अब ये देख लें ज़रा, y इक्वल्स टू एक्स की पावर कॉस एक्स। जब भी आपके पास कांस्टेंट की पावर आ जाती है ना जैसे, वो तो सॉल्व कर सकते हो आप डायरेक्टली। इसका सॉल्यूशन क्या होगा, टू की पावर एक्स को ऐसे ही लिखेंगे, एल एन टू लगा देंगे। लेकिन जब वेरिएबल की पावर बन जाती है कुछ, तो आप एल एन यानी y की वैल्यू को मैंने यहाँ उठा कर लिखा y equals to cos x cos के x, L N apply कर दिया, एल एन यहाँ पर भी लगाया, यहाँ पर भी लगाया। एल एन का फंक्शन क्या होता है, लॉग क्या करता है, पावर को बेस में कन्वर्ट कर देता है। तो क्या लिख सकता हूँ, L N y equals to cos x L N x. अब डेरिवेटिव लगाओ, एल एन वाई का derivative one upon y d y upon d x, और ये इसका यू और ये वी, यू इंटू वी लगा, पूरा सॉल्व करने के बाद आंसर आया ये। अब वन अपॉन वाई जो था ना ये डिवाइड हो रहा है, वहां जाके क्या होगा मल्टीप्लाई, मैंने लिख दिया ये देखो वाई की वैल्यू क्या दी हुई है, ये दी हुई है ना एक्स की पावर कॉस एक्स, तो मैंने यहाँ लिख दिया बस। तो अब आपको अपने ऑप्शन के हिसाब से सॉल्व आउट करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा किस क्या चीज़ दी हुई है। तो इस तरह का कोई आंसर आपके ऑप्शन में होगा, अगर इस तरह नहीं है तो मजीद सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, फिर यही है यानी और स्टेप परफॉर्म करने पड़ेंगे, सिंप्लीफिकेशन करनी पड़ेगी। ऑप्शन नंबर ट्वेंटी देखें, टेन इनवर्स एक्स और साइन एक्स।
अच्छा जी, तो बेटा ये तो आपको यहाँ पे टेन इनवर्स साइन एक्स, ये आपका पूरा फंक्शन ये है। अब u इंटू we लगेगा, ये u हो गया पूरा और ये v हो गया। तो u को ऐसे ही लिखा मैंने, sin x का डेरिवेटिव क्या होता है cos x, प्लस लिखा, अब v को ऐसे ही लिखूंगा sin x को, ये टेन इनवर्स का डेरिवेटिव होता है one upon one plus x square. इसको अगर आप सिंप्लीफाई कर लें मजीद तो और सिंप्लीफिकेशन हो सकती है, वरना मैंने इतना परफॉर्म कर लिया है, हो सकता है यही आंसर दिया हो, हो सकता है और बेस्ट आंसर दिया हुआ हो जो कि आपको सिंप्लीफिकेशन के बाद मिले, तो सिंप्लीफिकेशन हो सकती है, वो आपको चेक करना पड़ेगा। Y equals to e की power x minus one upon e की पावर x प्लस वन। अच्छा ये याद रखिएगा, ये दफ़ा देख लीजिएगा, एक बच्चे ने मुझे ये भी बताया, मैंने मेंशन नहीं किया यहाँ पर। y सिंपल y की वैल्यू नहीं दी हुई थी, बस ये लिखा हुआ था e की power x minus one upon e की पावर x प्लस वन, ये मतलब ये y कुछ भी नहीं दिया हुआ था, ना ये दिया हुआ था। मैंने ये आपको बता रहा हूँ, मैंने सोचा आपको डायरेक्टली बता दूंगा। E की power x minus one upon e की पावर x प्लस वन, पूछा हुआ ये किसके इक्वल है, cos hyperbolic, tan hyperbolic, cot hyperbolic, sine hyperbolic, सही है, तो पूछा हुआ था। अब भाई जब ऊपर माइनस आ जाए ना तो इसका मतलब है एक कॉट हाइपरबोलिक के इक्वल है, कॉट हाइपरबोलिक, सही है, ये इसके इक्वल है कॉट हाइपरबोलिक। लेकिन अगर फॉर्मूला पूछा हुआ है बेटा, डेरिवेटिव का सवाल नहीं था वो, अगर ये उल्टा कर दूं ना, e की power x plus one upon e की पावर x माइनस वन, ये कर दूं तो इसका आंसर बनता है टेन हाइपरबोलिक एक्स। ये फॉर्मूला बता रहा हूँ बेटा, ये डेरिवेटिव का कोई रिजल्ट नहीं बता रहा मैं, अभी मैं आपको फॉर्मूला बता रहा हूँ। ये किसके इक्वल है, टेन हाइपरबोलिक एक्स। अब जाहिर सी बात है आपने हाइपरबोलिक नहीं पढ़ा होंगे, ये फेडरल बोर्ड से दिया हुआ है। अब देख रहे हैं डेरिवेटिव का सवाल, y की पावर, y की कोई वैल्यू दी हुई है, dy upon d x लगाना है, भाई u अपॉन v का फॉर्मूला लगाया, ये आपका पूरा का पूरा u हो गया और ये पूरा v हो गया। अब ये खुद आप देख लीजिएगा बेटा, बड़ा आसान है, मैं पूरा नहीं करवा रहा आपको, देखिएगा आप। इसेंट्रिसिटी ऑफ दिस इक्वेशन, जाहिर सी बात है ये एलिप्स की इक्वेशन है, आप कैसे मैंने पहचाना, आपको उसके लिए फिर लंबा लेक्चर देना पड़ेगा, यहाँ लेक्चर का टाइम नहीं है इतना। तो इसेंट्रिसिटी निकालने का एक तरीका है एलिप्स के लिए सिर्फ, e equals to under root one minus lower value upon higher value. Lower value किसकी देखनी है, नाइन वाई स्क्वायर की और एक्स स्क्वायर की, इनमें से लोअर वैल्यू किसकी है, नाइन है ना लोअर वैल्यू, तो मैंने लिखा नाइन, और हायर वैल्यू क्या है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन लिखा मैंने, तो one minus nine upon sixteen क्या हो गया, आंसर आ गया under root seven upon four. अच्छा इलिप्स की इसेंट्रिसिटी हमेशा वन से छोटी होती है, याद रखिएगा, ये भी एमसीक्यू आ सकता है। मैं ये भी बता देता हूँ मैंने आइडेंटिफाई कैसे किया कि ये एलिप्स की इक्वेशन है, तो ये जनरल इक्वेशन है एलिप्स की। अब बी स्क्वायर ये इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर में आपको एक्सप्लेन करूंगा, लंबी हो जाएगी अभी फिलहाल।
ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन देखें ज़रा, इसने पूछा हुआ है limit x tends to zero और फंक्शन दिया हुआ है। मैंने क्या किया, आपको शॉर्ट ट्रिक भी बताई थी, डेरिवेटिव अप्लाई कर दिया करो बेटा। एक्स की पावर एन पर डेरिवेटिव क्या होगा, एन एक्स की पावर एन माइनस वन, ए आपका कांस्टेंट है, इसका डेरिवेटिव ही जीरो होगा, अपॉन, अच्छा यू अपॉन वी नहीं लगाते लिमिट में ना, लिमिट के क्वेश्चन में आपने यू अपॉन वी नहीं लगाना। एक्स का डेरिवेटिव वन और ए का डेरिवेटिव जीरो, एक्स की जगह पे आप जीरो पुट कर दो आपका आंसर, तो आंसर आपका क्या आएगा, जीरो। यानी आपका ऑप्शन क्या बचा था, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। अब इस एक्स की जगह पे जीरो पुट करना है, लिमिट दी हुई है ना बेटा, ये देखो ना एक्स की वैल्यू जीरो दी हुई है, तो यहाँ मैं जब एक्स की जीरो पुट करूंगा तो आंसर जीरो आएगा। ये बेटा मुझे क्वेश्चन बस ये एक्सप्रेशन बताई स्टूडेंट ने, ये नहीं बताया कि इसमें करना क्या है, मुझसे याद भी नहीं था, तो अब मुझे खुद आइडिया नहीं हो रहा कि इसमें क्या करना है। इस तरह की कोई एक्सप्रेशन दी हुई है बाइनोमियल की, तो मैं आपको थोड़ा सोच के रात में आपको इन्फॉर्म करता हूँ तो इस क्वेश्चन में क्या करना है। फिल वक्त मुझे इसका आइडिया नहीं कि क्या चीज़ पूछी पूछना चाह रहे हैं। जाहिर सी बात है मेरे पास कंप्लीट क्वेश्चन नहीं है तो मैं कैसे बताऊँ आपको। इसको देखें, साइन एंगल है minus theta plus cos minus theta tan minus theta. जब भी एंगल साइन का माइनस हो जाए ना तो माइनस साइन थीटा लिखते हैं। कॉस का माइनस थीटा हो जाए ना, यानी कॉस का एंगल माइनस में हो तो कॉस उसको पॉजिटिव कर देता है, कॉस थीटा लिखते हैं। ये फॉर्मूला बता रहा हूँ बेटा, ये तमाम फॉर्मूलाज हैं। टेन का एंगल माइनस में हो जाए तो माइनस टेन थीटा लिखते हैं। सेम काम किया मैंने, क्या किया, साइन माइनस थीटा की जगह लिखा minus sine theta, cos minus theta की जगह लिखा प्लस कॉस थीटा और टेन की जगह लिखा माइनस टेन थीटा। फिर सिंप्लीफिकेशन वगैरह कर ली थोड़ी, क्योंकि यहाँ तक तो आंसर बन रहा था। अब मुझे नहीं पता ना बेटा आपका ऑप्शन क्या दिया हुआ है, तो मैंने थोड़ी सिंप्लीफिकेशन करके दिखा दिया आपको, minus sine theta plus cos theta और टेन की जगह लिखा साइन अपॉन कॉस और एलसीएम ले लिया तो ये ऑप्शन बना। अब मुझे नहीं पता मजीद सिंप्लीफिकेशन की जरूरत है या नहीं, ये आपको डिसाइड करना है ऑप्शन को देख के, एग्जाम्स में आप बैठे हो। लेकिन मुझे ये क्वेश्चन में ना कुछ ट्विस्ट लग रहा है, मुझे लगता है कि ये इनकम्प्लीट क्वेश्चन है, क्योंकि ये इसमें कोई मतलब कोई खास चीज़ हमने निकाली नहीं है, तो ये इनकम्प्लीट क्वेश्चन लग रहा है। लेकिन अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो आपने इस तरह से करना है। बेटा ट्वेंटी फोर क्वेश्चन डालें और इंशाअल्लाह ताला थोड़ी देर तक आपको मजीद क्वेश्चंस अपडेट करूंगा। That's all from my side. अपना ख्याल रखें, जितने बच्चों का कल टेस्ट है बेस्ट ऑफ लक, अपना बेस्ट करके आएँ। अल्लाह हाफिज़।